हेलो फ्रेंड्स जैहिन आई एम समीर आज की इस वीडियो में हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2007 & 10 में क्लिपार्ट & सेप्स ओप्शन का यूज करना सीखेंगे जो की इंसर्ट टैप के इलस्ट्रेशन ग्रूप में प्रिजेंट होता है तो चली आईए इसका यूज करना सीखें अगर हमारी वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सस्क्राइब करने के लिए रेड बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस करें and all option को सेलेक करें जिससे हमारे वीडियो की आने वाले नूटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके हैं स्टुडेंट्स जैसा कि हमने पिछली वीडियो में लर्न किया था कि पिक्चर को इंसर्ट करके उसे फॉर्मेट कैसे करते हैं और एडिटिंग कैसे करते हैं आज की वीडियो में हम insert option के illustrations group में clip art option का use करना सीखेंगे insert option के illustration group में clip art पर जैसे ही click करते हैं तो right side में task pan में clip art का एक dialogue box आ जाता है इसमें search for computer मैंने search किया और go पर click किया है और search in my collection, office collection and web collections में से आपका data सर्च होकर आएगा and all media type आपके search हो जाएँगे, easily आपने देखा कि बहुत सारे essay clip arts already insert होका आ रहे हैं और इसमें से हम जो भी clip arts चाहते हैं उसे left clicker के mouse से आप सीधा ही working area पर drag कर लोगे तो जैसे कि मैंने first image को working woman को insert कर लिया है and then complete computer को होके और आप देखते हो किसी भी clip art या image के चारो तरफ rotation में कुछ circles होगते हैं जिसे आप टच करते हो तो double headed arrow में आपका mouse pointer convert हो जाता है और आप इसे increase or decrease कर सकते हो जिससे कि आप resize करके clip art को adjust कर पाऊगे okay and then now office clip क्लिप organizer पर क्लिक करेंगे organize clip पर आपके पास office कलेक्शन में एनिमल्स आर्ट्स और शेप background बहुत सारे ऐसा options है agriculture related आप किसी भी एक image को directly यहां पर जैसे कि मैंने rabbit को left click करके drag करके again working screen पर paste कर दिया देख रहा है और हम इसे भी resize कर लेंगे resize करने के बाद हम picture की quality में changes कर सकते हैं और हम भी ध्यान में रखेंगे कि किस तरह के से हमें process को complete करना है तो picture को सबसे पहले हम select करते हैं और select करने के बाद जैसा कि आप option पर देख पा रहे हो यहां पर format टैप शो हो रहा है और अगर आप पिक्चर को नहीं select करोगे तो यह option नहीं शोगा ओके तो picture को select करके right click किया context मेनू से आपके पास copy paste edit picture format picture बहुत सारे option है तो edit picture को मैंने click कर लिया अब यहां पर edit picture पर click करने पर हम picture को crop कर सकते हैं color and points को देख रहे हो आप क्लिक करता हूं context मेनू से format option को select करता हूं and then again color and combination से पैलेट से color को select कर लेते हैं okay and again control z कर लिया मैंने फिर से right click किया format auto shape पर click किया और यहां पर हमारे पास देख रहे हो fill effects में color भी है line में हमारे पास yellow मैंने select कर लिया color palette से और again मैं यहां पर fill color में जाता हूं color को select करता हूं okay तो आप color को यहां पर change भी कर सकते हो red color मैंने outline में ले लिया और आप देख पा रहे हो जो आपके rabbit का color है वह change चुका है object का भी color change कर लेते हैं जो इट कर रहा है उसको मैंने green कर लिया है okay and okay कर दिया आप देखते हो object का color change हुआ है जो वह eating कर रहा है खा रहा है खरगोश ओके and then right click कि again image पर edit points पर हम click कर सकते हैं या फिर हम grouping पर भी convert कर सकते हैं जिससे कि हमारा image असानी से group हो जाए और format auto shape पर जाकर हमें यहाँ पर देख पार हो आपके पास options है तो यहाँ पर gradient texture pattern हम उन्हें ने यह सारी चीज़े तो फिल करके देखी है मैं आज picture को select कर रहा हूं rabbit के internal में यह rose का flower जो है फिल होकर आ जाएगा देखा आपने इस तरह से आप अपनी image को किसी भी shape में insert कर सकते हो okay control z कर लिया मैंने again तो इस तरह के से हम जब भी किसी भी object को या image को search करते हैं select करते हैं तो हमारा data आसाने के साथ work करता है and go to the insert option and then shape option पर जाएंगे shape option पर जाने के बाद मैं यहाँ पर circle option को select करता हूं यह oval को और यहाँ पर एक oval design कर लेता हूं करके और arrow को design कर लेता हूं इस तरह से बहुत सारे shape में इसलिए insert कर रहा हूं कि आपको इस समझ में आ जाए कि how to insert and how to draw a shape within working area okay तो हम इस तरह के से असानी के साथ कोई सभी shape design कर सकते हैं just like as मैंने curve design कर लिया और इस curve के according मैं आपर एक mass shape generate करूंगा जो कि हमारे shape option में नहीं है तो format option में दिखा मैंने आप edit points पर मैंने click कर दिया है insert shape के internal में जो कि हमारे पास ribbon पर available था format shape के internal में और insert shape में edit of points को click करेंगे ठीक है तो आपका जो shape में बहुत सारे points में divide हो जाता है और आप देख रहे हो मैं one by one points को edit कर रहा हूं तो ऐसे ही हम starting से लेकर last के सभी points को edit करते हैं अब इसका use हम क्यों करते हैं जैसे कि मान लीजिए आपको एक map design करना है इंडिया का या फिर किसी other country का तो आप आपस इन इससे points को क्या कर सकते हो move कर सकते हो तो आप देख पा रहे हो ना एक अच्छा सा shape generate हो गया है इस shape के internal में हमें color fill करना होगा color fill करने के लिए object को select कर लिया है format shape पर जाने के बाद मैं यहाँ पर picture के अंदर color को fill करूंगा ओके यहाँ पर दीख पा रहे हो ना आप shape styles में different type colors outline combination shape है fill effects में आप जाकर यहाँ पर gradient color को select कर सकते हो gradient combination of two colors and fill color में आपने directly palette से yellow color select कर लिया है but मैंने यहाँ पर again gradient color में two color combination को select किया तो यह white and yellow का combination है तो more gradient effect पर click किया और यहाँ पर option पर जाकर मैंने color combination को select किया है यहाँ पर horizontal यह vertical यह फिर कोई सभी एक gradient style यह setting style को select कर लेंगे two color को select किया first को yellow किया second को green कर लिया और देख रहे हो आपके पास two color की combination है किसी को भी again मैं आसे select कर लूँगा यहाँ पर form center select किया है और second वाला option select कर लेता हूँ and then option आप देख पा रहे हो यह style है आपके पास तो two color की combination जो की बहुत ही attractive format में है मैंने again outline को red color का कर लिया है तो red color का करने के यह बाद हमें आपर fill effects में again जाते है fill shape में ठीक है तो fill shape में जाने के बाद मैं आप देख रहा हूँ मैंने starting में curve से start किया था और यहाँ पर काफी ज्यादा attractive हो चुका है ठीक है और again मैंने shape को select किया है star को और इसे convert कर दिया draw, shadow, properties, pictures ओके तो मैंने आप सबसे पहले shadow draw कर लिया है and shadow color को भी हम change कर सकते है shadow color को मैंने यहाँ पर red, green, yellow भी कर सकते हैं यह देखिए मैंने yellow कर लिया again मैं change करता हूँ फिर से आपको issue करता हूँ click किया format option पर shadow effect and shadow color and then red option ओके फिर से आप shadow को distance पर रख सकते हो object से जिससे कि इसका 3D effect थोड़ा अच्छा हैगा तो आप यहाँ पर दिख रहो shadow effect में ही यहाँ पर बहुत सारे डागनल्स arrow है left, right, top, down जिस भी direction में आपको shadow को distance देना है आप इस direction में इसे click करोगे तो यहाँ पर यह क्या होगा आपके object से shadow की distance थोड़ी ज्यादा हो जाएगी ठीक है वो green color का हो गया और front का color का auto shape पर जाकर हम fill of effect का option जैसे use करते है न object को select करेंगे तो यहाँ पर आपके पास directions होगा direction को भी किसी angle में या depth को भी किसी angle में बदल सकते है depth का मतलब उसकी गहराई कितनी है 3D की तो आप 72 points पर रख लेते हो या फिर आप 144 points पर रख लेते हो या फिर आपके पास 36 points पर रख सकते हो जो भी आपको adjust हो उसी point पर आप set कर लेंगे and then again यहाँ पर मैंने direction को select कर लिया है direction को centric positions में रख सकते हैं left right bottom किसी भी direction में गुमा सकते है 3D का shape को जिससे कि वो पहले से थोड़ा सा angle को change कर लेगा और यहाँ पर हम parallel भी कर सकते हैं प्रेस्पेक्टिव भी कर सकते हैं जो भी options बहुत सारे options होते हैं और यूट्यूब की वीडियो में आपको इतना deeply information नहीं मिलता है तो आप इस वीडियो को अच्छे से पूरी तरीके से देख सकते हैं और देखिए मैंने यहाँ पर light focus को adjust किया है यह अक्सर photoshop and coral draw में आपक object को यहाँ पर delete कर दिया है जिससे कि आप इस image के सभी effects को आसानी से देख सको ठीक है फिर से again select किया है मैं यहाँ पर जाता हूँ lighting option के बाद surface पर surface यहाँ पर plastic, metal आपके पास different different type के आपके options मिलते हैं तो मैं यहाँ पर हमेंने metal पर ज्यादा करेंगे तो highlight हो जाएगा ठीक है option आप चाहो select कर सकते हो आप देखो पीछे background में मेरे पास safe है अगेन right click किया format auto shape पर click करेंगे आपके पास यहाँ पर फिर से हम जाएंगे size layout बहुत सारे option है तो आप यहाँ से change कर सकते हो image जिससे कि हमारे center रहे और color and fill effects में जाने के बाद हमें क्या करना होगा simply हम क्या करेंगे color and fill effects में जाने के बाद fill effects में click करते ही है dialog box आएगा इसमें picture option को select करेंगे fill effects में picture यह सारे color तो आपने कई बार fill करके देख भी लिए हैं इसमें मैंने green, yellow या फिर जो भी चाहिए आप fill कर सकते हो if you have a choice यहाँ पर texture भी मैं नहीं fill करूँगा मैं आपके सामने यहाँ पर एक shape fill करने वाला हूँ जिससे कि इसका जो cube का shape आए काफी अच्छा है जैसे कि आप देखते हो paper weight होता है same उसी तरह से 3D architecture में हम इसे design कर सकत हूँ इससे कि आपको deeply हर एक point समझ में आ जाए and pictures को गया मैंने आप पर flower को ले लिया नहीं flower को नहीं लेता हूँ मैं यहाँ पर एक scenery ले लेता हूँ yes okay of course this is very attractive and okay किया आप देखो कि बहुत ही attractive features आ रहा है यहाँ पर आप अपनी photo भी लगा सकते हो जिससे कि आप कोई logo design करो कोई rating card design कर रहे हो तो आप shape में ऐसे ही pictures को लगा सकते हैं okay तो आपका काफी सारा attractive images बन रहे हैं और यहाँ पर इस तरह से हम shape and clay part के साथ में work कर सकते हैं ऐसे ही हम किसी भी videos and object के साथ में work करेंगे तो अगली वीडियो में हम जिससे की बात करेंगे insert option के और भी parts को जिसमें smart art और और भी कई effective tools के बारे में बात करेंगे तो हमारी अगली वीडियो को देखते रहेगा और जो पिसली वीडियो को आपने नहीं देखा है जिसमें आपने pictures को insert करना tables और बहुत सारी चीजों को insert करना नहीं देखा है तो आप वहाँ पर जाकर इन सभी objects को insert करके check कर लोग तो आप जैसे top में जो हमारे tickets हो कर रहे हैं इस पर भी आप click कर सकते हो otherwise वीडियो के description में सभी parts के link मैंने already display कर दिये हैं thanks for watching this video दोस्तों वीडियो से related comment and suggestion के लिए comment box का use करें और हमारे चैनल के अगली वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करना बिलकुल न भूले जैन